तो पिछले एपिसोड में सिंगजुन को पैलेस के अंदर से फायरबॉल के जैसे एक अजीब सी चीज मिली थी और तभी वहां पर एम्परर डीमन स्पाइडर भी आ गया था। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि वो एम्परर डीमन स्पाइडर सिंगजुन के ऊपर अटैक करना शुरू कर देता है, जिसे देख अब सिंगजुन भी इसका सामना करने के लिए रेडी हो गया था। लेकिन हम देखते हैं कि असल में वो एम्परर डीमन स्पाइडर काफी ताकतवर था, जिसके वजह से सिंगजुन को उसका सामना करने में काफी परेशानी हो रही थी। अब यह देखते ही सिंगजुन अपने पास वाले डेड सोल ड्वेलिंग के पावर का यूज करना शुरू कर देता है, जिसके बाद एम्परर डीमन स्पाइडर को इसके पावर से डर लगने लगा था और फिर वो तुरंत ही वहां से पीछे की तरफ चला जाता है। अब इसे देखते ही सिंगजुन को भी समझ में आ गया था कि एम्परर डीमन स्पाइडर इसके पावर से डरने लगा है, इसलिए वो तुरंत ही लगातार इसके पावर का यूज करना शुरू कर देता है और इस तरह से वो एम्परर डीमन स्पाइडर को अपने पुराने जगह पर वापस जाने के लिए मजबूर कर देता है। तभी सिंगजुन को पता चलता है कि यह डीमन स्पाइडर असल में इस ब्लडी आईबॉल की बॉडी है, जिसके पास में थ्री हेड और एट इविल स्पिरिट हैं। और इसके अलावा उसे यह भी पता चलता है कि वो इंपीरियल लेवल में एंटर कर चुका है, इसलिए अगर एम्परर मितियान ने किसी तरह से इस आइटम को पा लिया होता तब इसके वजह से वो एम्परर इल्म के अंदर एंटर कर चुका होता। लेकिन बदकिस्मती से यह आइटम उसके हाथ में नहीं गया, नहीं तो सिंगजुन को भी डर लग रहा था कि अगर यह आइटम उसके हाथ में लग गया होता तब इसके पावर का यूज करके वो बहुत ज्यादा पावरफुल बन गया होता और उसके बाद उसको मार पाना बिल्कुल ना के बराबर होता, क्योंकि इस ब्लडी आई बॉल के पास में इतनी ज्यादा पावर है कि इसका यूज करके एक मार्शल एम्परर को भी बहुत ही आसानी से मारा जा सकता है। इसके अलावा सिंगजुन को यह भी पता चल जाता है कि इसकी पावर किसी फोर्थ लेवल वाले मार्शल एम्परर की पावर से कम नहीं है, इसीलिए अगर इसके पावर का सही तरीके से यूज किया गया तब इसके मदद से यी सुई सेंग को भी बहुत ही आसानी से मारा जा सकता है। इसके बाद सिंगजुन कहता है कि अब तो जियांग चियांजू मारा जा चुका है, इसीलिए फुगुजू को अब केवल सेवन स्टार वैली के ऊपर फिर से अपना कंट्रोल पाने की जरूरत है, जिसके बाद इसके साथ मिलकर हम नाइन फ्रोस्ट पैलेस से बहुत ही आसानी से छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि सिंगजुन का प्लान है कि वानजियान पवेलियन और सेवन स्टार वैली एक साथ मिलकर नाइन फ्रोस्ट पैलेस के ऊपर अटैक करेंगे, जिसके बाद नाइन फ्रोस्ट पैलेस को बर्बाद होने से कोई नहीं बचा पाएगा। इसके अलावा अब तो सिंगजुन के पास में डीमन स्पाइडर का ब्लडी आई बॉल भी आ चुका है, जिसका यूज करके वो यी सुई सेंग को बहुत ही आसानी से हरा देगा और यहाँ तक कि इसके मदद से उसे बहुत ही आसानी से मारा भी जा सकता है। अब इन सभी बातों से सिंगजुन को लगता है कि इस काम में खुद गॉड भी इसकी मदद कर रहे हैं और इसके बाद वो कहता है कि लियूसियान अब तुम्हें और ज्यादा इंतजार करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं बहुत ही जल्द तुम्हें बचाने के लिए आने वाला हूँ। इसके बाद सिंगजुन इस जगह से जाने वाला होता है, लेकिन तभी उसी वक्त यहाँ पर कोई पावर एक्टिवेट हो जाती है, इसीलिए यह देखते ही सिंगजुन भी इसमें अपने पावर का यूज कर देता है, क्योंकि वो पता लगाना चाहता था कि आखिर यहाँ पर कौन सी पावर छुपी हुई है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर कोई पावरफुल मोती सामने आती है, लेकिन अब इस जेड बीड को देखते ही सिंगजुन काफी हैरान हो गया था, और फिर वो कहने लगता है, कहीं ऐसा तो नहीं कि यह चीज मीतियान माउंटेन की कोर है। इसके बाद सिंगजुन अपने हथेली पर एक कट लगाता है और अपने एक बूंद ब्लड को उसके ऊपर फेंक देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि उसके अंदर से कोई बहुत ही ताकतवर पावर बाहर आने लगती है। इसके बाद अगले सीन में हम सुजिंगान और मुजाओ को देखते हैं, जिनका कई एल्डर पीछा कर रहे थे, इसीलिए वो अपनी जान बचाने के लिए उनसे भाग रहे होते हैं, लेकिन फिर भी वो ज्यादा समय के लिए इनसे नहीं बच पाते और केवल कुछ ही देर में वे सभी एल्डर मिलकर उनको एक जगह पर घेर लेते हैं। अब इस बात से ये दोनों काफी परेशान हो गए थे क्योंकि वे अकेले इन सभी का सामना नहीं कर सकते थे। तभी एक एल्डर इनसे कहने लगता है कि मितियान माउंटेन को ओपन हुए पाँच दिन हो गया, जबकि तुम इतने दिनों से हमसे बचते आए हो और इसके अलावा तुमने तो बहुत से ट्रेजर को भी यहाँ से हासिल कर लिया है, जिस बात से पता चलता है कि तुम दोनों की किस्मत बहुत ही अच्छी है। तब इस बात को सुनकर मुजाओ इनसे कहती है कि हम सभी तो सेवन स्टार वैली से हैं, लेकिन इसके बाद भी तुम हमें इतना परेशान क्यों करना चाहते हो और क्या ऐसा करने के बाद भी तुम खुद को सेवन स्टार वैली का एंसेस्टर कहलाने के लायक समझते हो। जिस पर एक दूसरा एल्डर कहता है कि सेवन स्टार वैली ने नाइन फ्रोस्ट पैलेस के सामने सरेंडर कर दिया था, जबकि तुम दोनों को लगता है कि तुम इतने आसानी से उनसे छुटकारा पालोगे और इसीलिए वो इन पर गुस्सा होते हुए कहता है कि तुम दोनों ने ऐसा करके बहुत बड़ी गलती कर दी है। लेकिन यह सुनकर सुजिंगान कहता है कि उस वक्त सेवन स्टार वैली कमजोर था, इसीलिए हमारे एंसेस्टर ने यहाँ के लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए ऐसा किया था, जिसके वजह से उनको ना चाहते हुए भी अपनी शर्मिंदगी सहनी पड़ी थी और इसीलिए उन्होंने अपने आप को नाइन फ्रोस्ट पैलेस के सामने सरेंडर कर दिया था। इसके बाद सुजिंगान इनसे कहता है कि अब नाइन फ्रोस्ट पैलेस की मास्टर खुद पीछे हटना चाहती है, लेकिन तुम सभी केवल अपने फायदे के लिए अभी भी उनके सामने खुद को सरेंडर रखना चाहते हो और इसके अलावा तुम सभी ने तो सेवन स्टार वैली के मास्टर के पोजीशन को भी सीज करने का कोशिश किया, जिसके वजह से तुम सभी का यह क्राइम बहुत ही बड़ा है। लेकिन अब इसके इस बात को सुनकर ये सभी एल्डर इनके ऊपर हंसना शुरू कर देते हैं और फिर इनमें से एक एल्डर कहता है, तुम्हें क्या लगता है कि केवल तुम दोनों मिलकर हमारा मुकाबला कर पाओगे? अब इतनी बात कहने के बाद वे अपने अपने पावर को एक्टिवेट कर लेते हैं, क्योंकि वो सुजिंगान और मुजाओ को यहीं पर मार देना चाहते थे। अब यह देखते ही सुजिंगान भी अपने पावर को एक्टिवेट कर लेता है, क्योंकि वो किसी भी कंडीशन में इनके सामने अपनी हार नहीं मानना चाहता था। लेकिन तभी अचानक से यहाँ की पूरी जगह डगमगाने लगती है और ये सभी वहीं नीचे गिरकर बेहोश हो जाते हैं। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि ये सभी मीतियान माउंटेन से किसी दूसरे जगह में आ गए थे और इस बात से सुजिंगान अब काफी हैरान हो गया था, क्योंकि इनको समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर किस वजह से इनको मीतियान माउंटेन से बाहर कर दिया गया। लेकिन मुजाओ को समझ में नहीं आ रहा था कि सिंगयुन और जियांग चियांजू अभी भी अंदर क्यों हैं। वहीं दूसरी तरफ सभी एल्डर को भी यह चीज काफी अजीब लग रही थी, लेकिन इसके बाद भी वो अभी के लिए इस बात को इग्नोर करते हैं, क्योंकि वो सबसे पहले सुजिंगान और मुजाओ को मार देना चाहते थे। इसके बाद अब ये सभी फिर से अपने अपने पावर को एक्टिवेट करके इनके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो जाते हैं, जिसके बाद सुजिंगान भी अपने वेपन के पावर को एक्टिवेट करके इनका सामना करने के लिए रेडी हो जाता है, जिसे देख इसमें से एक एल्डर इनसे कहता है कि भले ही तुम्हारे पास में एक लो लेवल वाला इंपीरियल वेपन है, लेकिन अभी भी तुम्हें इसके फुल पावर को यूज करने के बारे में कुछ भी पता नहीं है, इसीलिए आज तुम दोनों को हमारे हाथों मरने से कोई नहीं बचा पाएगा। अब इतनी बात कहने के बाद वो अपने पावर का यूज करके इन दोनों के ऊपर अटैक कर देते हैं, जिसके दौरान हम देखते हैं कि सुजिंगान इनके सामने कमजोर पड़ने लगा था और इसीलिए मुजाओ भी अब इसका साथ देने के लिए रेडी हो जाती है। लेकिन तभी सुजिंगान उसे अचानक से धक्का देकर यहाँ से जाने के लिए कहता है, क्योंकि उसने प्रॉमिस किया था कि इस मैटर के खत्म होने के बाद वो उसके लिए एक नया सॉन्ग बनाएगा और इसीलिए वो किसी भी कंडीशन में अपने प्रॉमिस को नहीं तोड़ना चाहता और इसके बाद उसे बचाने के लिए वो अपने पावर का यूज करके उसे यहाँ से दूर भेज देता है। तभी यह देख एक एल्डर सुजिंगान से कहने लगता है कि तुम तो दूसरों को बचाने के लिए खुद को सेक्रीफाइस कर देना चाहते हो, जिसके वजह से इसे देख तो किसी को भी रोना आ जाएगा। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि आज तुम दोनों को हमारे हाथों से मरने से कोई नहीं बचा पाएगा। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि सुजिंगान को और किसी बात के बारे में कोई चिंता नहीं थी और वो इनका सामना करने के लिए अपने वेपन के पावर को शुरू कर देता है। तब यह देख ये एल्डर उससे कहने लगते हैं, हम भी देखते हैं कि तुम कितने देर तक हमसे बच पाते हो। लेकिन तभी अचानक से यहाँ पर कोई स्ट्रॉन्ग पावर एक्टिवेट होती है, क्योंकि सिंगयुन अब यहाँ पर आ चुका था और फिर वो इनसे कहता है कि तुम तो केवल अपने फायदे के लिए अपने ही स्टूडेंट को मार देना चाहते हो, जिस बात से पता चलता है कि तुम बहुत ही नीच किस्म के इंसान हो। अब उसे यहाँ पर देखते ही इन सभी एल्डर की हालत भी काफी खराब हो गई थी और इसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना।